राज्टिये विरासत पसू, पांथी, एलिफॉस, इंडिका, भारत का विरासत पसू है, संसत का वीतिये समीतिया, प्राकलन समीति, इस समीति में लोग सभा के 30 सदस्य होते हैं, इसमे राज्ये सभा के सदस्यों को सामिल नहीं किया जाता है, समीति के सदस्यों का चुनाव प सभाव का उपा-ध्यक्ष समिति है तो फिर वही समाइधि का अध्यक्ष भी चुना जाथा है संगठन में कैसे कुसलता लाई जाए ततव परसासंग में कैसे सुधार किये जैए अधी का विषय करी देती है प्राक्लन समिति के प्रतिवेदन पर सद्रियकिक दो tissu परंतु यह समीती अपना कार्य वर्स भर करती है और अपना इद्रिश्टी कौन सदन के समक्ष रखती है लोक लेखा समीती प्राकलंग समीती की जुड़वा बहन के रूप में ग्यात इस समीती में 22 सदसे होते हैं जिसमें 15 सदसे लोक्सभा द्wara तर्क 7 सदसे राच्स्पद द्वारा एक वर्स के लिए निर्वाचित किया जाते हैं इसे लगु लोक्सभा भी कहते हैं समीति के सदस्यों का संसत द्वारा परती वर्स अनुपातिक परत्रिजित्व के अधार पर एकल संकर्मणी अमत प्रणाली की सहायता से चैन किया जाता है इस समीति का अध्यक्स का मनोय नयन लोक सभा अध्यक्स के द्वारा ही किया जाता है तथा लोक सभा सची वाले इस समीती के कार्याले के भूमिका अदा करती है 1967 में पर्थम बार स्री मीनू मसानी विरोधी दल के नेता बने थे तो उन्हें लोक लेखा समीती का अध्यक्ष भी मनुनित कर दिया गया था और उसी समय से विरोधी दल के सदस्यों में से किसी सदस्य कोई समीती का अध्यक्ष मनुनित करने की परंपरा की शुरुआत होई लोक लेखा समीती में राजसभा के सदस्यों को सह सदस्य माना जाता है तथा उन्हें मत देने का अधिकार प्राप्त नहीं है लोक लेखा समिती का मुख्यकार या समिती भारत के नियंतरक महा लेखा परिक्षक द्वारा दिया गया लेखा परिक्षन संबंधी परतिवेदन की जाच करती है भारत सरकार के वियाय के लिए सदन दवारा प्रदान की गई रासीं का विनियोग दरसाने वाली लेखाओं की जाच करना अकुसलता में कमी कि किसी भी प्रमान को खोच सकती है लोग लेखा समिति अपना प्रतिवेदन लोग सभा को देती है जिससे की जो अनिमी अत्यताएं उसके ध्यान में आई हैं उस पर संसद में बहस हो और उन पर परभाविक कदम उठाए जा सके हैं सरकारी उपकरमों की समीती क्रिश्ट मेरान समीती की संतुती पर 1936 में सरवाजनिक उपकरमों पर नियंतरन के लिए लोगसभा में सरवाजनिक उपकरम समीती की ववस्था की गई इस समीती में 22 सदस्य होते हैं जिनमें से 15 लोगसभा तथा 7 राज्ये सभा दवरा अनुपातिक परती नियंतर की एकल संकरमनी मत पधिती द्वरान रिवाचित किये जाते है कोई भी मंतरी इस समीती का सदस्य नहीं होता है परतेक वर्स माई के परवर्म में इस समीती का गठन किया जाता है समीती के अध्यक्ष लोग सभा अध्यक्ष द्वरा नामजद किया जाता है इस समीती का निमने कारे है सरकारियों क्रमों के परतिवेदन और लेखाओं की तथा उन पर नियंतरक एवं महालेखा परिक्षक के परतिवेदनों की जाच करना ऐसे विश्यों की जाच करना जो सदन या अध्यक्ष द्वरा निर्दिष्ट किये जाए कुछ अन्ड बुक्ख्य समीतिया कारे मंतरना समीती लोग सभा की कारे मंतरना समीती के अध्यक्ष सही 15 सदस्य होते हैं लोग सभा का अध्यक्ष इसका पदेन अध्यक्ष होता है राज सभा की कारे मंतरना समीती में इसकी सभा का सभापती इसका पदेन सभापती होता है गैर सरकारी सदस्यों के विधक्यों तथा संकल्प संभती संभती इसका गठन लोकसभा में किया जाता है इस समीती में 15 सदस्य होते हैं लोकसभा का उपध्यक्ष इस समीती का अध्यक्ष होता है नियम समीती लोक सभा के नियम समीती में लोक सभा अध्यक्ष सहित 15 सदा से होते हैं जबकि राज सभा के नियम समीती में सभापती एवं उप सभापती सहित 16 सदा से होते हैं लोग सभा अध्यक्ष एम राज सभा के सभापती अपने अपने सदन के समीतियों के पदे अनध्यक्ष होते हैं अनुसुचित जातियों अनुसुचित जन जातियों के कल्यान सम्मंधी समीती इसमें 30 सदस से सामिल किये जाते हैं इसमें 20 लोग सभा और 10 राज सभा के सदस से होते हैं गरंथाले समीती इसमें 9 सदस से होते हैं लोग सभा अध्यक्ष द्वारा मनुनी 6 लोग सभा सदस तथा राज सभा के सभा पती द्वारा मनुनी 3 सदस से सामिल किये जाते हैं इस समिती का गठन परतेक वर्स किया जाता है पंचायती राज लाड रीपन का 1882 इस्वी का संकल्प अस्थानिय स्वसासन के लिए मैगनकार्टा का हैसियत रखता है रीपन को भारत में अस्थानिय स्वसासन का पिता कहा जाता है पंचायती राज का सुभा रम स्वतंतर भारत में 2 अक्टूबर 1929 इस्वी को भारत के पर्थम प्रधान मंत्री जुआहलाल नहरू द्वारा राजस्थान राजी के नागोर जीले में किया गया 11 अक्टूबर 1969 इस्वी को पंडि जुआहलाल नहरू ने आंदर प्रधिस राजी में पंचायती राज का पर्रणब किया 11 अस्थानों को अनुदान देने की विवस्था की गई है 73 समिधान संसोधन के बाद पंचायती राज अधिनियम का निर्मान करने माला पर्थम राजी करना टक है 74 समिधान संसोधन नगरपालिकाओं से संबंधित है इसके द्वरा समिधान के भाग 9 के का अनुछे 243 त से यद 6 तक एवं 12 अनुसूची का प्रवधान किया गया है नगरपालिकाओं को 12 अनुसूची में वर नित्कूल 18 विशियों पर विधी बनाने की सकती प्रदान की गई है 74. संसोधन की मुख्य बाते नगरपालिकाओं में महिलाओं के लिए एक बटा-3 भाग अस्थान आरक्षीत है नगरपालिकाओं के कारेकाल 5 वर्स का होगा विगटन के स्थिती में 6 माह के अंदर चुनाव कराना है नगर पालिका के प्रकार नगर पंचाइद, ऐसा ग्रामीन छेतर जो नगर छेतर में परिवर्तितो रहा हो नगर परिसत छोटे नगर छेतर के लिए, नगर निगम, वड़े नगर छेतर के लिए नोट नगर निगम के स्थापना सरपर्था मदरास में 1687 इसवी में की गई थी महत्वपूंट सब दावलियां सुन्ने काल संसाथ के दोनों सत्रों में प्रस नकाल के ठीक बात की समय को सुन्ने काल कहा जाता है यह बारे बजे पररम होता है और यह एक बजे दीन तक चलता है सुन्ने काल का लोक सभा या राज सभा के परकिरिया यह संचालन नियम में कोई उलेख नहीं है इस काल अर्थाद 12-1 बजे तक के समय को सुन्ने काल नाम समाचार पत्रों द्वारा दिया गया इस काल के दोरान सदसी अविलंबनी महत्तो के मामले को उठाते हैं तथा उस पर तुरंद कारेवाही चाहते हैं वरतमान में सुन्ने काल एक बजे से दो बजे तक चलता है सदन का अस्थगन सदन के अस्थगन द्वारा सदन के काम काज को विन्रिद्रिष्ट समय के लिए अस्थगित कर दिया जाता है या कुछ घंटे दीन या सप्ता का भी हो सकता है जबकि सत्रावासान द्वारा सत्र की समाप्ती होती है विगिटन विगटन के वल लोग सभा कहीं हो सकता है इससे लोग सभा का अंत हो जाता है अनुपूरक विसे सदन में किसी सदसे द्वारा अध्यक्ष की अनुमति से किसी विसे जिसके समध में उत्तर दिया जा चुका है किसी पस्टी करण है तुँ अनुपूरक प्रस्ण पूछनी के अनुमति प्रदान की जाती है तरांकित प्रस्ण जिन प्रस्णों का उत्तर सदसे तुरंत सदन में चाहता है उसे तरांकित प्रस्ण कहा जाता है तरांकित प्रस्नों के उत्तर मौखिक दिया जाता है तथा तरांकित प्रस्नों के अनुपुरक प्रस्न भी पूछे जा सकते हैं इन प्रस्नों पर तारा लगाना अन्य प्रस्नों से इसका भेद किया जाता है अतरांकित प्रस्ण जिन प्रस्णों का उत्तरसदन से लिखित चाहता है उन्हें अतरांकित प्रस्ण का उत्तरसदन में नहीं दिया जाता है और इन प्रस्णों के अनुपूरक प्रस्ण नहीं पूछे जाते हैं अस्थगन प्रस्ताव पेस करने का मुख्योद्य से किसी आविलंबनिये लोक महत्यों के मामलों की और सदन का ध्याना करसित करना है जब इस प्रस्ताओं को सुईकार कर लिया जाता है तब सदन आविलंबनिये लोक महत्यों के निश्चित मामले पर चर्चा करने के लिए सदन के नियमित कारे रोक देता है इस प्रस्ताव को पेश करने के लिए नियुंतम 50 सदस्यों की श्युक्रित होना अवस्यक है अल्प सूचना प्रस्ण जो प्रस्ण आवी लंबनिये लोक महत्तो का हो तथा जिने सधारन प्रस्ण के लिए निधारी 10 दिन किये अवधी से कम सूचना दे कर पूछा जा सकता है उन्हें अल्प सूचना प्रस्ण कहा जाता है संचित निधी समिधान के अनुचे 266 में संचित निधी का प्रोधान है संचित निधी से धन, संसत, प्रस्तुत, अनुदान, मांगो द्वारा ही व्याय किया जाता है राज्यों को करोयम सूलकों में से उसका अन्स देने के बाद जो धन बसता है निधी में डाल दिया जाता है राश्टपती उपर राश्टपती नियंत्रे के उम महालेखा प्रिक्षक आदी का वेतन तथा भात्ते इस निधी से भारित होते है अकास्मिक निधी इसमें जमारासी का व्याय विधी द्वारा अस्थापित प्रिक्रिया के अनुसार किया जाता है संसात के स्विकृती के बिना इस मत सधन नहीं निकाला जा सकता है विसेश परिस्थितियों में राश्टपती अगरिम रूप से इस निधी सधन निकाल सकते है आधे घंटे की चर्चा जिस प्रस्थित का उत्तर सदन में दे दिया गया हो उन प्रस्थित उत्तर होने वाले मामलों पर चर्चा लोग सभा में सब्ताह में तीन दिन या था सोमवार, बुधवार, सुक्रवार को बैठा के अंधिम आधे घंटे में की जा सकती है राज्य समा में ऐसी चर्चा किसी दिन जिसे सभापती नियत करे समाने तह 5 से 5.5 बजे के बीच की जा सकती है ऐसी चर्चा का विसाय प्रयाप्त लोग महत्व का होना चाहिए तथा विसाय हाल के ही तरांकित अतरांकित या अल्प सूचना का प्रस्थन रहा हो और जिसके उत्तर के किसी तथ्यात्मक मामले का असपश्थी करण आवस्यक हो ऐसी चर्चा के उठाने की सूचना कम से कम तीन दिन पूर्व दी जाने चाहिए अल्पकालीन चर्चा है भारत में इस प्रथा की सुरवात 1903 इस वी के बाद हुई इसमें लोक महत्यों के प्रस्थन पर सदन का ध्यान आकर्सित किया जाता है ऐसी चर्चा के लिए असपश्थ कारणों सहित सदन के महा सचीव की सूचना देना आवस्यक है इस सूचना पर कम से कम दो अन्य सदस्यों का अस्ताक्षर होना भी आवस्यक है विन्योग विध्यक विन्योग विध्यक में भारत के संचित निधी पर भारित व्याय की पूर्ती के लिए अपेक्षी धन तता सरकार के खर्चतु अनुदान की मांग सामिल है भारत की संचित निधी में से कोई धन विनियोग विध्यक के अधिन ही निकाला जा सकता है लेखा अनुदान जैसा कि विधित है विनियोग विध्यक के पारित होने के बाद ही भारत की संचित निधी से कोई रकम निकाली जा सकती है किन्तु सरकार को इस विध्यक के पारित होने के पहले भी रूपियों की आवेसकता हो सकती है अनुछेद 116 के का के अंतरगत लोगसभाल लेखा अनुदान पारित कर सरकार एक अग्रिम जासी मनजूर कर सकती है इसके बारे में बजट वीवरण देना सरकार के लिए संभव नहीं है वित विध्यक समिधान के अनुछेद 112 वित विध्यक को परिभासित करता है जिन वितिये प्रस्ताओं को सरकार आगामी वर्स के लिए सदन में प्रस्तुत करती है उन वीतिय प्रस्ताओं को मिलाकर वीत वीधियक की रचना होती है समयने तब वीत वीधियक उन वीधियकों को कहा जाता है जो राजस्यों या व्याय से संबंधित होता है संसद में प्रस्तुत सभी वीत वीधियक धन वीधियक नहीं हो सकते है वित विध्यक धन विध्यक है या नहीं इसे प्रमारित करने का अधिकार केवल लोग सभा अध्यक्ष को है धन विध्यक, संसद में राजस्व एकत्र करने अथवा अन्य परकार के धन से संबंध विध्यक को धन विध्यक कहते है समिधान के अनुच्छद 110 के एक के उपखंड कह से च्छा तक उल्लेखित विश्यों से सम्मंधित विधिकों को धन विध्यक कहा जाता है धन विध्यक के वो लोकसभ़ में ही पेस किया जा सकता है या वर्स के बजट नो लिखित न की गई और किसी नई सेवा पर खर्च किया वैसकता उत्पन हो जाती है तो राष्ट पती एक अनुपूरक अनुदान संसत के समक्ष पेस करवाएगा अनुपूरक अनुदान और विणियोग विध्यक दोनों के लिए एक ही प्रक्रिया विहित की गई है बजट सत्र एक या सत्र फरवारिक के दूसरे या तीसरे सब्ता के सो मौर्कवा आर्रम होता है इसे बजट सत्र या इसलिए कहते हैं कि इस सत्र में आगामी वीतिये स्वर्स का अनुमानित बजट प्रस्तुत विचारित यहों पारित किया जाता है सामोहिक उत्तरदाई तो इसका अविप्राय यह है कि वह अपने पत पर तब तक बनी रह सकती है जब तक उसे निम्न सदन अर्थात लोगसभा के बहुमत का समर्थन प्राप्त है लोगसभा के विश्वास खुते ही मंत्री परिशत को तुरंत पत्या करना होगा कटावती प्रस्ताव सत्ता पक्षद्वारा सदन के स्विकृती के लिए प्रस्तुत अनुदान की मांगों में से किसी भी प्रकार की कटावती के लिए भी पक्षद्वारा रखे गए प्रस्ताव को कटावती प्रस्ताव कहा जाता है सरकार के नितियों के अस्विकृति को दर्साने के लिए विपक्ष द्वारा पराया एक रूपिया की कटवती का प्रस्ताव किया जाता है जिसका अर्थ यह भी होता है कि प्रस्ताव मांग के मुद्धों का असपष्ट उलेख किया जाए अविस्वास प्रस्ताव सदन में भी पक्षी दल के किसी सदस्य द्वारा रखा जाता है परस्ताओ के पक्ष में कम से कम 50 सदस्यों का होना अवस्यक है तथा परस्ताओ परस्तुत किया जाने के 10 दिन के अंदर इस पर चर्चा होना भी अवस्यक है चर्चा के बाद अध्यक्ष मद्दान द्वारा निर्ने की घोशना करता है मूल परस्ताव मूल परस्ताव अपने आप में संपून परस्ताव होता है जो सदन के अनुमोदन के लिए पेस किया जाता है मूल परस्ताव इस तरह से बनाया जाता है कि उससे सदन के फैसले के अभिव्यक्ती हो सके निमलेखित प्रस्ताव मूल प्रस्ताव होते हैं राष्टपती के अभिवासन पर धन्यवाद प्रस्ताव और विस्वास प्रस्ताव विशेसाधिकार प्रस्ताव या प्रस्ताव सदन के किसी सदस्य द्वारा पेस किया जाता है जब उसे अपरतीत होता है कि मंत्री परिशत के किसी सदस्य ने संसद में जूठा तथ्य प्रस्तुत करके संसद के विशेसाधिकार का उलंगन किया है अस्थाना पन प्रस्ताव जो प्रस्ताव मुल प्रस्ताव के अस्थान पर और उसके विकल्प के रूप में पेस किया जाते हैं उन्हें अस्थाना पन प्रस्ताव कहता है अनुशंगी प्रस्ताव, इस प्रस्ताव को विभिन प्रकार की कार्योग अगली कारेवाही के लिए नियमित उपाय के रूप में पेस किया जाता है परतियस्थापन प्रस्ताव, या किसी अन्य प्रस्न पर विचार में मर्स के दोरान पेस किया जाता है कोई सदसे किसी विध्यक पर विचार करने के प्रस्ताव के संबंद में प्रतियस्थापन प्रस्ताव पेस कर सकता है संसोधन प्रस्ताव या प्रस्ताव मुल प्रस्ताव से संसोधन करने के लिए पेस किया जाता है अन्यमित दीन वाले प्रस्ताव जिस प्रस्ताव को अध्यक्स द्वारा सुविकार या असुविकार किया जा सकता है लेकिन उस प्रस्ताव पर विचार विमर्स के लिए कोई समय नियत नहीं किया जाता उसे अन्यमित दीन वाला प्रस्ताव कहा जाता है अध्यादेश राश्टपती अथ्वा राज्यपाल संसत अथ्वा विधान मंडल के सित्रवासान की स्थिती में आवस्यक विश्यों से सम्मंदित अध्यादेश का प्रख्यापन करते हैं अध्यादेश में निहित विधी संसद अथ्वा विधान मंडल के अगले सत्री की शुरुवात के च्छा सप्ता के बाद प्रवर्तन योगे नहीं रह जाती है यदी संसद अथ्वा विधान मंडल द्वारा उसका अनुमोदन नहीं किया जाता है निंदा प्रस्ताव निंदा प्रस्ताव मंत्री परिसत अथ्वा किसी एक मंत्री के विरुद उसकी विफलता पर खेद अथ्वा रोस व्यक्त करने के लिए किया जाता है निंदा प्रस्ताव में निंदा के कारणों का उलेक करना आवस्यक होता है निंदा प्रस्ताव नियमा अनुसार है या नहीं इसका नियने अध्यक्ष करता है धन्यमात प्रस्ताव राष्टपती के अभिभासन के बाद संसत की कारे मंत्रना समीती की सिफारिस पर 3-4 दिनों तक धन्यमात प्रस्ताव पर चर्चा होती है चर्चा प्रस्तावक द्वारा अर्रंब होती है तथा उसके बाद प्रस्तावक का समर्थक बोलता है इस चर्चा में राष्टपती के नाम का उलेख नहीं किया जाता है क्योंकि अभिभाशन के विशय वस्तूप के लिए सरकार उत्तरदाई होती है अंत में धन्यवाद प्रस्ताव मतदान के लिए रखा जाता है तथा उसे स्विक्रित किया जाता है विश्वास प्रस्ताव बहुमत का समर्थन प्राप्त होने में संदे होने की स्थिती पर सरकार द्वारा लोग सभमें विश्वास प्रस्ताव लाया जाता है इस प्रस्ताव का उद्धिस या सिद्ध करना होता है कि सदन का बहुमत उसके साथ है विश्वास प्रस्ताव के पारित नहोने की दसा में सरकार को त्याग पत्र देना अवस्यक होता है Bank Bencher सदन में आगे के अस्थान प्राय मंत्रियों, संसादिय सचीवों तथा विरोधी दलों के निताओं के लिए आरक्षित रहते हैं गैर सरकारी सदस्यों के लिए पीछे का अस्थान नियत रहता है पीछे बैठने वाले सदस्यों को ही Bank Benchers कहते हैं Gulletin Gulletin वह संसद ये प्रक्रिया है जिसमें सभी मांगों को जो नियत तिथी तक न निप्टाई गई हो बिना चर्चा के ही मत्दान के लिए रखा जाता है काकस किसी राजनितिक दल अथवा गूट के प्रमुख सदस्यों की बैठक को काकस कहते है इन प्रमुख सदस्यों द्वारा तै की गई नितियों से ही पूरा दल संचालित होता है त्रिसंकु सदस्य संसद आम चुनाओं में किसी राजनितिक दल को असपश्ट बहुमत न मिलने की इस्थिती में त्रिसंकु संसद की रचना होती है त्रिसंकु संसत की इस्थिती में दल बदल चैसी कूपरविर्टियों कूपरोप्चाहान मिलता है देश में 9, 9, 10, 11, 12 लोकसभा की यही इस्थिती रही है नियम 193 में इस नियम के अंतरगत सदस्य आवस्यक यह विलंबनिये विसाय पर तुरंत अल्पकालिक चर्चा की मांग कर सकते है यह नियम 1993 इस्थिती में बनाया गया इसके अंतरगत सदस्य किसी भी सरवाजनिक महत्यों के अविलंबनिये विसाय पर अल्पकालिक चर्चा के लिए नोटिस दे सकते है यह चर्चा किसी प्रस्ताओ के माध्यम से नहीं होती है इस कारण चर्चा के अंत्मे सदन में मत विभाजन नहीं होता केवल सभी पक्स के सदस्यों को सम्मंद विशय पर अपने विचार प्रकट करने का आउसर मिलता है न्याइक पुन्रवलोकन भारत में न्याइक पुन्रवलोकन की सकती प्राप्त है न्याइक पुन्रवलोकन के अनुसार न्यालियों को यह अधिकार प्राप्त है यदि विधान मंदल द्वारा पारित की गई विधियां अत्वा कारेपालिका द्वारा दिये गए आदेश समिधान के परतिकूल हैं तो वे उन्हें निरस्त घोसित कर सकते हैं गण पूर्ति सदन में किसी बैठक के लिए गण पूर्ति अधियाक्ष सही खूल सदऽ संख्या का दस्वा भाग होथी है बैठक सुरू होने के पूर्व beingधी गण पूर्ति नहीं है तो गण पूर्ति घंटा बजाई जाती है अध्यक्ष तभी पीठा सीन होता है जब गंड़ पूर्ती हो जाती है प्रसनकाल दोनों सदनों में प्रतेक बैठक के पररम के एक घंटे तक प्रसन किये जाते हैं उनके उत्तर दिये जाते हैं इसे प्रसनकाल कहा जाता है प्रेस निकाल के दोरान सदस्यों को सरकार की कारियों पर अलोचना परतिय अलोचन का समय मिलता है इसके दो लाब हैं एक तो सरकार जनता की कटनायों अपेक छाओं के परति सजग रहती है दूसरे इस दोरान सरकार अपनी नीतियों या कारे करमों की जनकारी सदन को देती है दबाव समूँ व्यक्तियों के ऐसे समूँ जिनके हीत समान होते हैं दबाव समूँ कहे जाते हैं ये गुरूप अपने हित के लिए सासन तंतर पर विभिन प्रकार के दबाव बनाते हैं पांगू सत्र एक विधान मंडल के कारेकाल की समाप्ति तेता दूसरे विधान मंडल के कारेकाल की सुरुवात के बीच के काल को संपन होने वाले सत्र को पांगू सत्र कहा जाता है या विवस्था केवल अमेरिका में है सचेतक राजनीतिक दल में अनुसासन बनाय रखने के लिए सचेतक के नुक्ति प्रतेक संसदिय दल द्वारा की जाती है किसी विशय विशेस पर मद्दान होने की स्थिती में सचेतक अपने दल के सदस्यों को मद्दान विश्यक निर्देश देता है सचेतक के निर्देशों के विरुध मद्दान करने वाले सदस्य के विरुध दल बदल निरुधक कानून के अंतरगत करवाही की जाती है संबिधान के कुछ महत्योपूर अनुछेद अनुछे देख यह घोशना करता है कि भारत राजियों का संग है अनुछे तीन सांसद वीधी द्वारा नए राजिय बना सकती है तथा पहले से अवास्तित राजियों के छेत्रों सीमायों नामों में परिवर्तन कर सकती है अनुछेट पांच, समिधान के परर्रम होने के समय भारत में रहने वाले वे सभी व्यक्ति यहां के नागरीक होंगे जिनका जन भारत में हुआ है और जिनके पिता या माता भारत के नागरीक हो यहां समिधान के परर्रम के समय में भारत में रहे हो अनुछेट तिरपन संग योम कारेपाली का संबंदी सकती राष्टपती में नहीं थै अनुछेट 64 उप राष्टपती राष्टपती रास्भा का पदेन अध्यक्ष होगा अनुछेट 74 एक मंत्री परिशद होगी जिसके सिर्ष परप्रदान मंत्र रहेगा जिसकी सहायता वे हम सुझाव के अधर पर राष्टपती अपने कारे संपन करेगा राष्टपती मंत्री परिशद के लिए किसी सलाह के पुनरविचार को आवस्यक समझ सकता है पर पुनरविचार के परश्चाद दी गई सलाह के अनुशार वह कारे करेगा इससे सम्मंधित किसी विवाद की परिक्षा किसी नियाले को नहीं की जाएगी अनुशेद 76 राष्टपती द्वरा महा नयावादी की न्यूक्ति की जाएगी अनुशेद 76 प्रधान मंत्री का या करतव यह होगा कि वह देश के परसासनी के वंबिधाई मामलों तथा मंत्री परिशत के निर्नेओं के संबंध में राष्टपती को सूचना दे यदि राष्टपती इस प्रकार की सूचना प्राप्त करना आवस्यक समझे अनुशेद 86 इसके अंत्रगत राष्टपती द्वरा संसत को संबोधित करने या संदेश भेजने के आधिकार का उलेख है अनुशेद 89 राज्यसभा के सभापती योम उपसभापती अनुशेद 108 यदि किसी विध्यक के संबंद में दोनों सदनों में गतिरोध उत्पन हो गया हो तो संजुकत अधिवेशन का प्रवधान है अनुशेद 110 धन विध्यक को इसमें परिभासित किया गया है अनुछे देख सो 11, संसत के दोनों सदनों द्वारा पारिद वीध्यक राष्टपती के पास जाता है राष्टपती उस वीध्यक को सम्माती प्रदान कर सकता है या अस्विक्रित कर सकता है वह संदेश के साथ या बीना संदेश के साथ संसत को उस पर पुनर विचार करने के लिए भेज सकता है पर यारी दुबारा वीधियों को संसत के द्वर राष्टपती को भेजा जाता है तो वह इसे अस्विक्रित नहीं करेगा अनुचे देख सो बारा परते एक वीधिये वर्स है तो राष्टपती द्वरा संसत के समक्ष बढ़त पेस किया जाएगा अनुचे देख सो तेईस संसत के अवकास सत्र नहीं चलने की स्थिती में राष्टपती को अध्यदेश जारी करने का अधिकार है अनुचेद 124 इसके अंत्रगत सरवच न्याले के गठन का वर्णन है अनुचेद 129 सरवच न्याले का अभिलेक न्याले है अनुचेद 148 नेंतरक एवं महालेखा पर एक छक की निक्तिराष्ट पती द्वरा की जाएगी आनुछेद 163 राज्येपाल के कारियों में सहायता एवं सुझाव देने के लिए राज्ये में एक मंत्री परिशत एवं इसके सिर्ष पर मुख्य मंत्री होगा पर राजय पाल के स्वयम विवेक संबंधी कारियों में वह पंत्री परिशत से सुझाव लेने के लिए बाधे नहीं होगा अनुछेद 179 राजयों में विधान परिशिदों की रचना या उनकी समाप्ती विधान स्वभाद्वा बहुमत से पारित प्रस्ताव अत्हसंसा द्वारा इसके स्विकृत्ती से समधव है अनुछेद 200 राज्यों की विधाई द्वारा पारित विध्यक राज्यपाल के समक्ष प्रस्तुत किया जाएगा वह इस पर अपनी सम्मती संदेश के साथ या बीना संदेश के पुनरविचार है तू विधाईका को वापत भेज सकता है पर पुनरविचार के बाद दुबारा विध्यक आ जाने पर वह इसे अस्विकृत नहीं कर सकता है इसके अत्रिक दुआ विध्यक को रष्ट पती के पास विचार के लिए भी भेज सकता है अनुचेद 213, राजी विधाईका के सत्र में नहीं रहने पर राजेपाल अध्यादेश जारी कर सकता है अनुचेद 214, सभी राज्यों के लिए उच्छ नियाले की विवस्था होगी अनुचेद 235, उच्छ नियाले का नियांत्र नजिनस नियाले उपर होगा अनुचेद 249, केंदरसासित प्रदेशों का प्रसासन राष्ट पती दुआरा होगा यदि वह उचित समझे तो बगल के किसी राज्यों के राज्येपाल को इसके प्रसासन का दाई तो सौप सकता है या एक प्रसासक की नियुक्ति कर सकता है अनुचेद 243, इसमें पंचायत या नगरपालिका के गठन, सनरचन, आरक्षन, सकतियां, प्राधिकार, मुत्रदाई, तो समझे प्रोधान किया गया है अनुचेद 245, संसत, संबूर्ण, देश या इसके किसी एक हिस्से के लिए तथा राज्य विधायन पालिका अपने राज्य या किसी हिस्से के लिए कानुन बना सकती है अनुचेद 244, विधी निर्मान संबंधी अवस्तिष शक्तियां संसत में नहीं थे अनुचेद 249, राजी सभा विशेस बहुमत द्वारा राजी सुची के किसी विशेब और लोक सभा को एक वर्ष के लिए कानुन बनाने के लिए अधिकरित कर सकती है या दिवाय इसे राश्ठ हित के लिए आवस्तिक समझे अनुचेद 262, अंतर राजी नदीयों या नदी घाटियों के जल की वितरने उनियंतरन से संबंधित विवादों के लिए संसत विधी द्वारा नेड़ने कर सकती है अनुचेद 263, केंदर राजी संबंधों में विवाद का समधान करने पर परासपर सहयोग के छेतरों के विकास का उद्देसे से राश्ठ पती एक अंतर राजीये परिशत के अस्थापना कर सकता है अनुचेद 266, भारत की संचित निधी जिसमें भारत सरकार की सभी मौदरिक और सिस्टियां एकत्रित रहेंगे विधी सम्मत प्रक्रिया के विना इससे कोई भी रासी नहीं निकाली जा सकती है अनुचेद 266, संसत विरी द्वारा एक अकास्मिक निधी अस्थापित कर सकती है जिसमें अकास्मात उत्पन परिस्थितियों के लिए रासी एकत्र की जाएगी अनुचेद 275, किंद्र द्वारा राज्यों को सहाय का अनुदान दिये जाने का प्रवधान है अनुचेद 286, राष्टपती हर पांचवे वर्स एक वीत आयोक के स्थापना करेगा जिसमें अध्यक्स के अतरिक चार अन्य सदा से होंगे तथा जो राष्टपती के पास केंद्र योब राज्यों के बीचकरों के वितरन से सम्मंद में अनुसंसा करेंगे अनुचेद 306, राष्ट जी किसी भी व्यक्ति को उसकी समबत्ती से वनचित नहीं करेगा पहले अप्रवधान मूल अधिकारों के अंतरगत था पर सम्मिधान के चवालिसवे समसुधन 1978 द्वाराई से अनुचेद 306, के कम एसे एक समाने व्यधानिक कानुनी अधिकार की रूप में वस्थित किया गया है अनुचेद 312, राजे सभाव विशेस बहुमत द्वारा नई अखिल भारतिय सेवाओं के अस्थापना के अनुचेद 315, संग यों राजियों के लिए एक लोग सेवा आयोग के अस्थापना की जाएगी अनुचेद 324, चुनावों के परवेक्षन, निर्देशन यों नियंतरन संबन्धी समझ सकती हैं चुनाव आयोग में नहीं थरहेगी अनुचेद 326, लोग सभा तता विधान सभाव के चुनावों व्यस्क मताधिकार के अधार पर होगा अनुचेद 333, लोग सभाव में अनुचेद जातियों, जन जातियों के लारक्षन अनुचेद 331, अंगल भारती समुधाय के लोगों का राष्ट पती द्वारा लोग सभाव में मनुनेयन संभाव है यदि वह समझे कि उसका उचित परतिनी दित्व नहीं है अनुचेद 332, अनुचेद 332, अनुचेद जातियों, जन जातियों का विधान सभाव में अरक्षन का प्रवधान अनुचेद 333, अंगल भारती समुधाय के लोगों का विधान सभाव में मनुनेयन अनुछे 335, अनुशुचित जातियों, जन जातियों, पिछडे वर्गों के लिए विभिन से वहों में पदों पर अरक्षन का प्रवल्धान अनुछे 338, राष्ट्रिये अनुशुचित जाती आयोग अनुछे 338 का कर, राष्टी ये अनुशुची जन जाती आयोग अनुछे 340, पीछडे वर्गों की दसाओं के अन्वेशन के लिए आयोग की न्युकती अनुछे 343, संग के अधिकारिक भासा देवनागरी लिपी में लिखी गई हिंदी होगी अनुछे 347, यदि किसी राजी में प्रयाप संख्या में लोग किसी भासा को बोलते हो और उसकी अकांग्छा हो कि उनके द्वारा बोली जाने वाली भासा की मानेता दी जाए तो इसकी अनुमती राष्टपती दे सकता है अनुछे 351, यदि संख का करता भी होगा कि वह हिंदी भासा का प्रसार हो मत्थान करे ताकि वह भारत के मिस्रित सांस्कृती के सभी अंगों के लिए अभिव्यक्ती का माध्यम बने अनुछे 352, राष्टपती द्वारा आपात इस्तिती की घोशना यदि वह समस्ता हो कि भारत या उसके किसी भाग की सुरक्षा युद्ध बहां अक्रमनिया सैन विद्रो के फल सुरूख खत्रे में अनुछे 356, यदि किसी राष्टपती के राष्टपती को यह report दी जाये कि उस राष्टपती संविधानिक तंत्र असफल हो गया है तो वहां राष्टपती सासनल की लागुक किया जा सकता है अनुचे 360 यदि राष्टपतिया समझता है कि भारत यह इसके किसी भाग की वीतिय स्थिर्था योंग खास साख खत्रे में हैं तो वह वीतिय अपात स्थिती की घोशना कर सकता है अनुचे 365 यदि कोई राष्टपति केंद्र द्वारा भेजे गए किसी कारेकारी निर्देश का पालन करने में असफल रहता है तो राष्टपति द्वारा यह समझा जाना वीरी सम्मत होगा कि उस राष्टपति में समविधान तंत्र के अनुरूप पर सासन चलने की स्थिती का वर्णन है अनुचे 371 कुछ राज्यों के विशेश चेतरों के विकास के लिए राष्टपति बोर्ड स्थापित कर सकता है जैसे महाराष्ट गुजरात नगलन मनीपूर इत्यादी अनुचे 394 का राष्टपति अपने अधिकार के अंत्रगत इस सम्मिधान का हिंदी भ अधिकार अधिनियम सामिल नहीं है यहां रद किया जाता है संबिधान में किये गए परमुक संसोधन पहला संसोधन 1951 इसके माध्यम से स्वधंत्रता समानता एवं संपत्ति से संबंधित मौलिक अधिकारों को लागू किये जाने संबंधि कुछ व्यभारिक कठिनाईयों प्रिक्षा नहीं दिजा सकती है रूसरा संसोधन 1952 इसके अंधर अधिक स्थान पर खादान पसुँओं कि लिए चाहरा कच्या का पास जूट आदी को रखा गया है जिसके उत्पाधन एवं आपूर्ती को लोग हीत में समझने पर सरकार उस पर नियंत्रन लगा सकती है चौथा संसोधन 1955 इसके उंत्रगत व्यक्तिकत समपत्ती को लोग हीत में राज्य द्वारा हस्तगत किये जाने के स्थिति में नियाले इसकी छत्यपूर्ती के संबंद में परिक्छा नहीं कर सकता चौथा संसोधन 1956 इस संसोधन द्वारा सात्वी अनुसूची के संग्सूची में परिवर्तन कर अंतर राजिये बिक्री करके अंत्रगत कुछ वह अस्तूओं पर केंद्र को कर लगाने का अधिकार दिया गया है साथवा संसोधन 1956 इस संसोधन द्वारा भासाई अधार पर राज्यों का पुनरगाठ rhण किया गया है जिसमें पहले के तीन स्रेणियों में राज्यों के वर्गिकरण को स्माप्त करते हुए राज्यों के अंध्रसासित प्रदेषों में उनिय विभाजित किया गया है भारती समुदायों के आरक्चन सम्मंदी प्रवधानों को 10 वर्सों के लिए अर्थात 1970 इस्वी तक बढ़ा दिया गया है नौवा संसोधन 1960 इस्वी इसके अंतरगत सम्विधान की प्रथम अनुसूची में परिवर्तन करके भारत और पाकिस्तान के वीच उनिसों ठाउन की संधी की सर्तों के अनुसार बेरु बारी खुलना और चेत्र के आदी चेत्र पकिस्तान को दे दिये गया है दसवा संसोधन 1961 इसके अंतरगत भूत पूर्व पुत्रगाली अन्ता छेत्रों दादर यों नागर हविली को भारत में सामिल कर उन्हें किंद्रसासित प्रदेश का दर्जा दिया गया है एगारवा संसोधन 1961 इसके अंतरगत उप्राष्टपती के निर्वाचन के प्रवधानों में परिवर्तन कर इस अंदर में दोनों सदनों के संजुक तदिवेशन को बुलाया गया है साथ ही यह भी निर्धारित किया गया है कि निर्वाचक मंडल में पत की रिक्तता के अधार पर राष्टपती या उपराष्टपती के निर्वाचन को चुनौती नहीं दी जा सकती इसके अंतरगत सम्विधान की प्रतम अनुसुची में संसोधन कर गुवा दमन्तिव और भारत में केंदरसासित प्रदेश के रूप में सामिल कर लिया गया है तिरावा संसोधन 1962 इसके अंतरगत नागलान के संब्ध में विशेश प्रवधान अपना कर उसे एक राज्य का दर्जादे दिया गया है चौदावा संसोधन 1963 इसके द्वारा केंदरसासित प्रदेश के रूप में पुदुचेरी को भारत में सामिल किया गया है सांथ ही इसके दोरा हिमाचल परदेश, मनीपूर, त्रिपूरा, गोवा, दमन और दियों, पुदुचेरी के अंदर सासित प्रदोसों में विधान पालिक, मंत्री परिशत के अस्थापना की गई है पंदरवा संसुधन 1963 इसके अंतरगत उच्छ न्याले के न्यायधिसों की सेवा मुक्ति की आयू साथ से बढ़ागार 62 वर्स कर दी गई है तथा अवकास प्राप्त न्यायधिसों की उच्छ न्याले में न्युक्ति से संबंदित प्रवधान बनाए गया है सुलावा संसुधन 1963 इसके द्वारा देश की संप्रुपुदा अमखंडता के हीत में मूल अधिकारों पर कुछ प्रतिबंद लगाने के प्रवधान रखे गया है साथ ही तीसरी अनुसुची में प्रवधान कर सपत ग्रहंड के अंतरगत मैं भारत की स्वतंतरता हम अखंडता को बनाए रखोंगा जोड़ा गया है सत्रावा संसुधन 1964 इसमें संपत्ति के अधिकारों में भी संसुधन करते हुए कुछान न भूमी सुधार प्रवधानों को नवी अनुसुची में रखा गया है इसकी वैदता की परिक्षा सर्वोच चुनियाले द्वारा नहीं की जा सकती है अठ्रावा संसुधन 1966 इसके अंत्रगत पंजाब का भवासाई अधार पर पुनलगतन करते हुए पंजाबी भासा के चेतर को पंजाब वे कम हिंदी भासी चेतर कुरहराना के रूप में गठित किया गया है परवधिये चेतर हिमाचल प्रदेश को दे दिये गया है इसके अंतरगत अनियमी तता के अधार पर नियुक्त हुए जिला निया धीसों की नियुक्ति को वैदत्ता प्रदान की गई है 21 संसोधन 1967 इसके द्वारा सिंधी भासा को संविधान के 8 वी अनुसुची के अंतरगत 15 वी भासा के रूप में सामिल किया गया है 22 संसोधन 1979 इसके द्वारा आसम में अलग करके एक नया राजे में घाले बनाये गया है 23 संसोधन 1979 इसके अंतरगत विधान पालेकाओं में अनुसुची जाती अनुसुची जन जाती के अरक्षन एवं आंगल भारती समुदाएक लोगों का मनुवनियन और 10 वर्सों के लिए बढ़ा दिया गया है 24 संसोधन 1971 इसससदन के अंतरगत संसद की इस सकती को असपस्ठ किया गया है कि वह समविधान के किसी भी भाग को जिसमें तीन भाग के अंतरगत आने वाले मुल अदिकार भी है संसोधित कर सकती है साथ ही यह भी निर्धारित किया गया है कि संसुधन संबंधी विद्यक जब दोनों सदनों में पारित हो कर राष्टपती के समक्स जाएगा तो इस पर राष्टपती द्वारा सम्मती दिया जाना बाध्यकारी होगा चबिसवा संसुधन 1971 इसके अंदर गत भोत पूर्वे देशी राजियों के सासकों के विशे सुपाधियों उनके प्रीवी पर्ष को समाप्त कर दिया गया है 27 अधिवे शंसोधन 1971 इसके अंतरगत मिजोरब में मरोनाचल परदेशकों के इंदर सासित परदोस्यों के रूप में अस्थापित किया गया है 29 संसोधन 1972 इसके अंतरगत केरल भू सुधार संसोधन अधिनियम 1979 था केरल भू सुधार संसोधन अधिनियम 1971 को समिधान की नवी अनुसूची में रख दिया गया है जिससे इसकी समिधानिक व्यदता को न्याले में चुनाउती ना दी जा सके एक तीसवा संसोधन 1973 इसके द्वारा लोक सभा के सदस्यों की संख्या 525 से 545 कर दी गई है और केंदरसासित प्रदेशों का प्रतरिदुत 25 से घटा कर 20 कर दिया गया है 32 संसोधन 1974 इसके द्वारा संसद एवां बिधान पालिकाओं के सदस्यों द्वारा दबाओं में या जबरजस्ती किये जाने पर स्तिफा देना अवैद खोसीत कर दिया गया है यहां अधियक्ष को या अधिकार दिया गया है कि वस सिर्व स्वेक्षा से दिये गए उचित त् वेत्ता के परिक्षन सम्भूत कर दिया गया है पैन्तिसवा सिक्किम को बाइसवा राज् renowned बनाया गया है पहत अपात इस्थिती की घोषना और राश्टपती राज्जे पालम के अंदर प्रसासित प्रदेशों के प्रसासनिक प्रधानों द्वरा अध्यादेश चारी किये जाने के अभिबादित बताते हुए न्याइक पूर्ण रिविचार से उन्हें मुक्त रखा गया है 49 संसुद 1975 इसके दवरा राष्टपती उपराष्टपती प्रधान मंत्री युम लोग सभा अध्यक्ष के निर्वाजन समंदी विवादों को न्याइक परिक्षन से मुक्त कर दिया गया है इसके द्वारा राज ये लोग सेवा आयो के सदस्यों की सेवा मुक्ती की आयो सीमा 60 से बढ़ा कर 62 वर्स कर दी गई है पर संग लोग सेवा आयो के सदस्यों की सेवा निर्पेक्ष्यों एकता हम अखनता अधि सब जोड़ गए है सभी नित्रिसक तत्वों को मूल अधिकारों पर सरवोचिता सुनिश्चित की गई है इसके अंतरगत सम्विधान में 10 मौलिक करतवियों को अनुछेद 51 के कह भाग 4 के कह के अंतरगत जोड़ा गया है इसके द्वारा सम्विधान को नियाईक परिक्षण से मुक्त कर दिया गया है सभी विधान सभाओं उम लोग सभा के सीटों की संख्या को इस अताबदी के अंतक के लिए इस्तिर कर दिया गया है लोग सभा में विधान सभाओं की अवधी को 5-6 वर्स कर दिया गया है इसके दोवारा यह निधारित किया गया है कि किसी केंदरी कानून की वैदता पर सर्वोच नियाले उम्राज्य के कानून की वैदता का उच नियाले ही परिक्षन करेगा साथ ही यह भी निर्धारित किया गया है कि किसी सम्मेधानिक वैत्ता के प्रस्ट पर पांच से अथिक नियाधीसों की बेंच द्वारा दो तिहाई बहुमत से निर्ने दिया जाना चाहिए और यदि न्याय धीसों की संख्या पांच तक हो तो निर्ने सर्वसम्मती से होना चाहिए इसके दौरा वन संपदा सिक्छा जन संख्या नियंतरन आधी वीस्यों को राज सुची से समवर्ती सुची के अंतरगत कर दिया गया इसके अंतरगत निर्धारित किया गया कि राष्ट पती मंत्री परिस्व तो मुसके प्रमुख प्रधान मंत्री की सलाह के अनुसार कारे करेगा इसने संसत के राष्ट विरोधी गतिवीदियों से निपटने के लिए कानून बनाने के अधिकार दिये यह उमसर्वोच चता अस्थापित की चोवाली सवा संसुधन 1978 इसके अंतरगत राष्टी आपात इस्थिती लागू करने के लिए आंत्री कसांती के स्थान पर सेन्य विद्रोग के अधार रखा गया और आपात इस्थिती संबंधी अन्य प्रवधानों में परिवर्तन लाया गया जिससे उनका दुरूप यूग ना हो इसके द्वारत संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकारों के भाग से हटा कर विधिक कानूनी अधिकारों के स्रेणी में रख दिया गया लोग सभा तथा राज विधान सभाओं की अधि चो वर्स से घटा कर पूरा पांच वर्स कर दी गई उचितम न्याले राष्टपती और मौप राष्टपती के निर्वाचन समंधी विवात को हल करने की अधिकारिकता प्रदान की गई पचासवा संसोधन 1984 वी इसके द्वरान उच्छे 33 में संसोधन कर सैन्ने सेवाओं की पूरक सेवाओं में कारे करने वाले के लिए अवस्यक सुचनाय कत्रित करने देश के संपत्ती की रक्षा करने और कानून तथा विवस्था सम्मानित दैत्तू भी दिये गया साथ ही इन सेवाओं द्वारा उचित करता वे पालन है तू संसत को कानून बनाने का अधिकार भी दिया गया 52 संसुधन 1985 इस संसुधन के द्वरा राजनितिक दल बदल पर अंकुस लगाने का लक्ष रखा गया जिसके अंतरगत संसत या विधान मंटलों के कुछ सदस्यों को अयोग घोसित कर दिया जाएगा जो उस दल को छोड़ते हैं जिसके चुनाव चिन पर उन्होंने चुनाव लड़ा था पर यदि किसी दल के संसतिये पार्टी के एक तियाई सदस से अलग दल बना ले चाहते हैं तो उन पर अयोगेता लागू नहीं होती दल बदल विरोधी इन प्रावधानों को संविधान की दसवी अनुसूची के अंतरगत रखा गया है तिरपनवा संसोधन 1986 इसके अंतरगत अनुछे 371 में खंड जी जोड कर मिजूरम को राज्य का दरजा दिया गया है चौवानवा संसोधन 1986 इसके दुआरा तमिधान की दूसरी अनुसूची के भाग दीक में संसोधन कर नयायत धीसों के वेतन में ब्रिधी का अधिकार संसत को दिया गया है पचपनवा संसोधन 1986 इसके अंतरगत अरुनाचल परदेश को राज जी बनाया गया है चौवा संसोधन 1987 इसके अंतरगत गुवा को एक राज जी का दरजा दिया गया है दमन और अउम्दिक कंदरसासित परदेश के रूप में ही राने दिया गया है संतावनवा संसोधन 1987 इसके अंतरगत अनुसुचित जन्जातियों के आरक्षन से सम्वंधित में मिघाले मिजुरम नगालेंड और मुरुनाचल परदेश की विधान सभा सीटों का परिस्थीमन इस सताबदी के अंत तक के लिए दिया गया है 98 संसोधन 1987 इसके दोरह राष्टपती को सम्वंधान का प्रमाडिक हिंदी संसकरन प्रकासित करने के लिए अधिकृत किया गया है 60 संसोधन 1988 इसके अंतरगत व्यवसाय कर की सीमा 250 रुपे से बढ़ा कर 2500 रुपे प्रति व्यक्ति प्रति वर्स कर दी गई है 61 संसोधन 1989 इसके दोरह मत्यदान के लिए आयोसी में 20 वर्ष से घटा कर 18 वर्ष दिलाने का प्रस्ताव था 65 संसोधन 1990 इसके दोरह अनुछे 338 में संसोधन करके अनुसुचित जाती और जन जाती के आयोक की गठन की विवस्था की गई है 99 संसोधन 1991 इसके दिल्ली को राष्टी रजधानी छेत्र बनाया गया तथा दिल्ली संग राज्ये छेत्र के लिए विधान सभा और मंत्री परिशत का उप्वानत की आगया दिल्लियों पुदुचरी संग राज छेत्रों की विधान सभावों के सदस्यों को राष्टपती के लिए निर्वाचक मंडल में सम्मिलित किया गया एकहतरवा संसुधन 1992 आठवी अनुसुची में कॉंकडी मनीपुडी और नेपाले भात्व को सम्मिलित किया गया तिहतरवा संसुधन 1992-1993 इसके अनुसुची अनुसुची जोड़ी गई इसके पंचायती राज सम्मंधी प्रवधानों को सम्मिलित किया गया इस संसुधन के द्वारा संविधन में भाग नुसुड़ा गया इसमें अनुसुची अनुछेद 243 का से 243 अड़ा तक अनुछेद है चोहतरवा संसुधन 1993-1993 इसके अंतरगत संविधन में बारावी अनुसुची सामिल की गई जिसमें नगरपालिका, नगर निगम और नगरपडिसुदू संबंद के प्रवधान किये गए इस संसोधन द्वारा संविधान में भाग नौ जुड़ा गया इसमें अनुच्छेद 243 है अनुच्छेद 243 यद तक के अनुच्छेद है इस संसोधन अधिनियम द्वारा संविधान के नवी अनुच्छेद किया गया और तमिलनाडु सरकार द्वारा पारित पिछले वर्गों के लिए सरकारी नोकर्यों में 79% आरक्षन का बंद करने वाली अधिनियम को नवी अनुसूची में सामिल कर दिया गया 78वा संसुधन 1995 इसवी इसके दुवरा नवी अनुसूची में विभीन राजियों दुवरा पारित 27 भूमी सुधार वीदियों को समाविष्ट किया गया इस प्रकार नवी अनुसूची में समलित अधिनियमों की कूल संख्या 284 हो गई 99वा संसूधन 1999 इसवी अनुसूची जातियों के लिए आरक्षन किया वधी 25 जनवरी 2010 इसवी तक के लिए बढ़ा दी गई इस अनुसूधन के माध्यम से व्यवस्था की गई कि अब राझजियों को परतयक्स केंद्रिये करों से प्राप्त कूल धन राशी का 29% हिस्सा मिलेगा इस संसोधन के द्वारा राजियों को सरकारी नौकरियों के आरक्षी तरिक्त अस्थानों की भरती है तो प्रोनत्ती के मामलों में अनुसुचित जातियों में अनुसुचित जन जातियों के अभियारतियों के लिए नियुंतम प्राप्तांकों में छूट प्रदान करने के अ उसे अच्छूट प्रधान की गई है चौरासीवा संसुधन दुहजार एक स्वी इस संसुधन अधिनियम द्वारा लोग सभायं विधान सभाओं की सीटों की संख्या में वर्ष दुहजार चबिस इस्वी तक कोई परिवर्थन न करने का प्रवधान किया गया है पचासीवा संसुधन दुहजार एक स्वी सरकारी सिवाव में अनुसुचित जाती जन जाती के अभियार्थियों के लिए पदो उनत्तियों में आरक्षन की विवस्था इस संसुधन अधिनियम दुहरा देश के चो से चोदर वर्ष तक के बच्चों के लिए निवारे उमनी सुल्क सिक्षक को मौलिक अधिकार के रूप में मानेता देने संबंदी प्रवधान किया गया है इसे अनुच्छेद 12 के क क क क अंतरगत समिधान में जोड़ा गया है इस अधिनियम दुहरा समिधान के अनुच्छेद 45 तथा अनुच्छेद 15 के क में संसोधन किये जाने का प्रवधान है 87 संसोधन 2003 इसवी परिसीमन में जनसंख्या के अधारपनिश्टाई कानवी इसवी की जनगर्णा के अस्तान पर 2001 इसवी कर दी गई है 88 संसोधन 2003 इसवी सिवाओं पर कर का प्रवधान है 89 संसोधन 2003 इसवी अनुच्छी जनजाती के लिए प्रथक राष्टी आयोग की अस्तापना की वेवस्था 90 संसोधन 2003 इसवी आसाम पिधान सवा में अनुच्छी जातियों और गैर अनुच्छी जनजातियों का प्रतिनेज़त तो बरकरार रखते हुए बोडो लैंड, टेरिटोरियल, कॉंसिल छेतर, गैर जनजाती के लोगों के अधिकारों की सुरक्छा 91 संसोधन 2003 इसवी दल बदल वेवस्था में संसोधन के वल संपूर्ण, दल के विलाई को मानेता, केंद्र तथा राज्य में मंत्री परजिसत के सदा से संख्या करमसा, लोग सभा में विधान सभा के सदा से संख्या के 15% होगा जहां सदन के सदसे संख्या 40-40 है वहां अधिक्तम 12 होगी संथाविधान के आठवी अनुसुची में बोडो, डोगरी, मैथली यों संथाली भासाओं का समवेश सिक्षा संसोधन में अनुसुची जाती जन जाती हम अन्य पिछडे वर्गों के नागरीकों के दाखिले के लिए सीटों के आरक्षन की वेवास था समिधान के अनुछेत 15 की धारा 4 के प्रवधानों के तहत की गई है 94 संसोधन 2026 इस संसोधन द्वारा बिहार राज्जिय को एक जन जाती कल्यान मंतरी निउक्त करने के उत्रदै सुझे मुक्त कर दिया गया है तथा इस प्रवधान में 6 खंड और 36 घड राजियों से लागू करने की ववस्था की गई है मद परदेश सेव मुडिशार राजिय में यह प्रवधान पहले से ही लागू है 95 संसोधन 2029 इस संसोधन द्वारा अनुछे 334 में संसोधन कर लोग सभा में अनुसुचित जातीयों ववा अनुसुचित जन जातीयों के आरक्षन यह आंगल भारतियों को मनुनित करने संबंदी प्रवधान को 2020 तक के लिए बढ़ा दिया गया है 96 संसोधन संसोधन अधिनियम 2011 संविधान को आठवी अनुसुचि में उडिया के अस्थान पर ओडिया लिखा गया 97 संसोधन संसोधन अधिनियम 2011 इस अनसोधन के द्वर्वाद सहकारी समीतियों को एक संसरक्षन परदान किया सहकारी समीति बनाने का अधिकार एक मौली का अधिकार बन गया अनुछथ 9 के एक गह में राजी की निती में सहकारी समीतियों को बढ़ावा देने का एक नया निती निते सक सिधानत का समवेस अनुछे 43 के ख सहकारी समीतियां नाम से एक नया भाग 9 के ख समीधान में जोड़ा गया अनुछे 243 यज से 243 यन अन्ठानबवा समीधान संसोधन अधिनियम 2012 सम्वेधान में अनुछे 371 ये सामिल किया गया इसका उदेश करनाटक के राज जिपाल को हैद्राबाद करनाटक छेतर के विकास से तुक कदम उठाने के लिए ससक्त करना था निन्यानवेवा समीधान संसोधन अधिनियम 2014 राष्टिय नियाईक न्युक्ति आयोक्य स्थापना स्वावा समीधान संसोधन अधिनियम 2015 भारत बांगलादेश भूमी हस्तनांतरन